हेलो डियर स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हम थर्ड चैप्टर कर रहे थे हमारी पोल साइंस की सेकंड बुक बुक का। और उसका जो बचा हुआ हमारा पार्ट है चैप्टर का, वो आज हम कर लेते हैं। मुख्य परिणाम जो हमारा टॉपिक है उसके ऊपर हमने जो पीछे का जो पोर्शन है वो छोड़ा था। तो आज हम मुख्य परिणाम के बारे में पढ़ लेते हैं। जो योजनाएँ बनाई सरकार ने, जो काम किए सरकार ने लोगों के लिए, उनके मुख्य परिणाम क्या क्या रहे थे। तो हम सब जानते हैं, फ़र्स्ट चैप्टर से हमने ये पढ़ा है कि हमारा भारत जब आज़ाद हुआ, तब हमारे भारत के सामने तीन बड़ी बड़ी चुनौतियाँ थी जिनको जो राष्ट्र निर्माण में एक बाधा बनी हुई थी। और ये तीन बड़ी बड़ी चुनौतियाँ हमें तीनों चैप्टर में डिस्कस भी करनी थी। जो नियोजित विकास की शुरुआत की अगर हम बात करते हैं तो ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती थी हमारे देश के लिए। तो काफ़ी कठिन साबित हुई है जो तीसरी चुनौती थी, जो नियोजित विकास वाली है। तो नियोजित विकास की शुरुआती कोशिशों को देश के आर्थिक विकास और सभी नागरिकों की भलाई के लक्ष्य में आंशिक सफलता मिली थी मतलब बहुत ही कम सफलता मिली थी। स्टार्टिंग में तो इसके लिए बहुत बड़े बड़े कदम उठाए गए थे और बहुत से ज़्यादा समस्याएँ सामने आई थी। असमान विकास से आ, कुछ लोगों को फ़ायदा पहुँचा था और जो जिन लोगों को फ़ायदा पहुँचा था वो राजनीतिक रूप से बिल्कुल ताकतवर हो गए थे और जिनकी भलाई नहीं हुई थी वो और भी मुश्किल में आ गए थे। तो बहुत सारी कंडीशन सामने आ गई थी। अब हम बुनियाद की बात कर लेते हैं। नियोजित विकास के शुरुआती दौर का मूल्यांकन करते समय में इस बात का ध्यान रखना होगा कि इस, इसी दौर में भारत के आगामी आर्थिक विकास की बुनियाद पड़ी थी। ये एक ऐसा दौर था जिसमें भारत का बुनियादी विकास हुआ था। जैसे बहुत सारी विकास परियोजनाएँ चलाई गई, जैसे सिंचाई के लिए सिंचाई की परियोजना, बिजली उत्पादन की परियोजना, भाखड़ा नांगल डैम बनाया गया, इन्हीं चीज़ों के लिए हीराकुंड डैम बनाया गया, इस्पात संयंत्र लगाया गया, तेल शोधक जो है वो लगाए गए, कारखाने विनिर्माता इकाइयाँ लगाई गई, रक्षा उत्पादन आदि इस तरीके से शुरू किए गए। तो इसी दौर में इन सब चीज़ों को शुरू किया गया। और इसके अलावा जो परिवहन और संचार के साधन हैं उनको बढ़ाया गया, काफ़ी इजाफा हुआ इन चीज़ों में भी। सरकार की ये जो आलोचनाएँ हैं, इनका मतलब ये जो परियोजनाएँ थी इनकी कुछ आलोचनाएँ भी हुई, बट इनके बिना जो देश का विकास है वो भी संभव नहीं था। अब यहाँ सरकारी प्रचार गाँव तक पहुँचा, इसमें ना एक पोस्टर के बारे में स्टोरी बताई गई है। इस पोस्टर के अंदर आ, लोगों को, ख़ास तौर पर किसानों को इनकरेज किया, मतलब उन किसानों को इस बात के लिए उकसाया जा रहा था कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अनाज उगाएँ और इस अनाज से वो मतलब ज़्यादा प्रोडक्शन करें ताकि देश के अंदर प्रोडक्शन बढ़े और देश की इनकम बढ़े और देश की जो इकोनॉमी है वो भी अच्छी रहे। तो इसके लिए एक पोस्टर लगाया गया जिसमें गेहूँ काटते हुए एक इंसान को दिखाया हुआ है, दराती से पीछे उसके एक महिला खड़ी हुई है जो बहुत खुश लग रही है। तो इसके नीचे लिखा हुआ था हिंदी और इंग्लिश में अधिक धन उपजाओ। तो जो हिंदी में पढ़ना चाहते थे वो हिंदी में समझ गए थे, जो इंग्लिश में पढ़ना चाहते थे वो इंग्लिश में पढ़ गए, समझ गए थे। जो बिल्कुल भी नहीं जानते थे वो पिक्चर को देखकर साफ साफ अंदाज़ा लगा लेते थे कि इसमें बताया क्या गया है। तो सरकारी प्रचार गाँव तक पहुँच गया था, गाँव में ये चीज़ें सरकार के द्वारा बताई जाने लगी थी। अब हम बात करते हैं भूमि सुधार की।
भूमि सुधार की अगर बात करें तो बहुत गंभीर प्रयास हुए थे इसके लिए। महत्वपूर्ण रूप से क्या हुआ था कि भूमि सुधार के लिए जमींदारी प्रथा जो है उसको ख़त्म करने, करना था। और अंग्रेजी शासन के ज़माने से जो चली आ रही थी, ये बहुत बड़ी प्रथा थी जिसके कारण छोटे किसानों का बहुत शोषण हुआ। और जो ये जो साहसिक कदम उठाने थे ज़मीन के लिए, ये इसमें कोई दिलचस्पी नहीं ली जा रही थी। और इससे राजनीतिक, राजनीति पर दबदबा कायम रखने की ज़मींदारों की क्षमता भी घटी थी, क्योंकि ज़मींदार जो है वही पावर में हुआ करते थे और उन्हीं की ज़मींदारी प्रथा ही ख़त्म करनी थी, इससे बड़ी प्रॉब्लम आ गई थी। ज़मीन के छोटे छोटे टुकड़ों को एक साथ करके प्रयास करना प्रयास करने की कोशिश की गई ताकि सामूहिक खेती की जा सके। ये प्रयास भी सफल रहा। भूमि सुधार की अन्य भी कोशिशें की गई थी। कानून बनाए गए थे कि अधिकतम भूमि नहीं रखी जाएगी, लेकिन ज़्यादा ज़मीन जो थी वो इसका भी कानून मतलब ज़्यादा ज़मीन वालों ने जिनके पास ज़्यादा ज़मीन थी इसका भी कानूनी तोड़ निकाल लिया था कि हमारी ज़मीन कैसे छीनी जा सकती है। और जो काश्तकार हैं, ज़मीन जो बटाई पर जोत रहे थे, उन्हें भी ज़्यादा कानूनी सुरक्षा प्रदान की गई थी। तो इस कानून पर शायद ही कहीं अमल हुआ। बहुत कम लोगों ने ये मानी थी बात, जो ज़मीन वाली बात थी कि जिसके पास ज़्यादा ज़मीन है मतलब ज़्यादा ज़मीन लोग रख नहीं सकते, इस बात को बहुत कम फॉलो किया गया था। अब इसके बाद हिंदुस्तान हिंदुस्तान टाइम्स में कुछ न्यूज़ दिखाई हुई है। इस बुक के अंदर मोस्टली यही चीज़ शो कर रखी है। यहाँ खाद्य संकट को दिखाया हुआ है, बिहार में जो अकाल पड़ा था वो दिखाया हुआ है। तो इस पूरे के पूरे के पूरे पोर्शन में जहाँ जहाँ अकाल जो पड़ा है, जिन जिस जिस अकाल के कारण कैलोर कैलोरीज को भी घटा दिया गया था, जो रोज़ाना 2450 कैलोरीज लेते थे उनको अब कम कैलोरीज लेने मतलब जो क्राइटेरिया कम कैलोरीज का कर दिया गया था। तो ऐसे जो है खाद्य संकट इतना गहरा हो गया था। अब कृषि सुधार में और क्या क्या किया था? कृषि की बेहतरी और खेती हर जनता की भलाई से जुड़ी अन्य नीतियों को ठीक ठाक और कारगर तरीके से अमल में ला पाना आसान नहीं था। ऐसा तभी हो सकता था जब ग्रामीण भूमिहीन जनता लामबंद हो। मतलब जिनके पास ज़मीन नहीं है गाँव के लोग, वो अगर इकट्ठा होकर इस चीज़ की बात, ये चीज़ बात बोलें और भूस्वामियों को इस बात के लिए फोर्स करें, तभी ये काम हो सकता था, तभी उनको ज़मीन मिल सकती थी, तभी कानून का रूप ये ले सकते थे। अदरवाइज़ तो ये कागज़ की शोभा बढ़ाने वाले कानून थे, सिर्फ कागज़ों में ही कानून बनकर रह गए थे, रियल में ये लागू नहीं हुए थे। इसके बाद होता क्या कि इसके बाद हरित क्रांति आ जाती है और हरित क्रांति तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है प्रोडक्शन में। <clears throat> हरित क्रांति जो है आ जाती क्योंकि देश के अंदर खाद्य संकट की संख्या होने के कारण देश बाहर के देशों से निर्यात करने लगा था, आयात करने लगा था और निर्यात खासकर अमेरिका से हो रहा था और अमेरिका हमें जो निर्यात करता था, जो हम आयात अमेरिका से करते थे, उसके बदले वो हमारी सरकारी नीतियों के ऊपर बर्डन डालने लगा था, ज़ोर डालने लगा था। और ये ज़ोर ना डाले वो हमारे यहाँ इंटरफेयर ना करे, इसके लिए ज़रूरी था कि हम उससे अनाज जो है या फिर बाकी जो चीज़ें हैं वो ना खरीदें। तो शुरू, शुरुआत में तो हमारा भारत पिछड़ा हुआ था। फिर अमेरिका से ही टेक्निक लेकर हमारे इंडिया में स्वामी रामना, स्वामी राम रामानाथम ने हरित हरित क्रांति को इंट्रोड्यूस किया अपने भारत में। और हरित क्रांति के अंतर्गत जो हमारे देश के कुछ क्षेत्र थे, जैसे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, इन क्षेत्र के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन किया गया। इसमें यही चीज़ें हैं जो मैं आपको बिना पढ़े ही वैसे समझा रही हूँ। तो इसके अंदर जो ज़्यादा से ज़्यादा उर्वरक है उसको यूज़ किया गया, कीटनाशकों का प्रयोग किया गया, सिंचाई का प्रयोग किया गया, अच्छे बीजों का प्रयोग किया गया ताकि प्रोडक्शन को बढ़ाया जा सके। मान लेते हैं कि इसके जो बैड इफेक्ट्स हैं वो भी हुए हैं, बट स्टार्टिंग में इसके इसके द्वारा जो पैदावार है, गेहूँ की पैदावार मोस्टली सबसे ज़्यादा हुई और खाद्यान्न की उपलब्धता हमारे यहाँ बढ़ गई और हम दूसरे देशों के ऊपर डिपेंड अब नहीं रहे। अब यहाँ श्वेत क्रांति के बारे में भी कुछ दिया हुआ है। श्वेत क्रांति जो है मोस्टली दूध, जो हमारा दूध है, अमूल दूध जो आज आप सुनते हैं उसकी ऐड आपने सुन रखी होगी, उसके थ्रू आई थी ये अटरली बटरली डेलिशियस डेलिशियस। ये आपने सुना होगा ऐड के अंदर जो अमूल दूध की जो ऐड आती है उसमें छोटी बच्ची जो है मक्खन टोस्ट, मक्खन जो है टोस्ट लगा हुआ उसको खाते हुए ये चीज़ें बोलती है। तो अमूल के उत्पादों के पीछे सहकारी डेयरी फ़ार्मिंग की एक पूरी कथा है ये। मिल्कमैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता भाई मशहूर जो वर्गीज कुरियन थे गुजरात के, उनको माना जाता है। ये एक परिसंघ के मेंबर थे और इन्होंने ही जो अमूल की शुरुआत है इन्होंने ही की थी और इसके कारण देश के अंदर दूध की कोई कमी नहीं रह गई थी और इसी को श्वेत क्रांति कहा जाता है। गुजरात का एक शहर है आणंद। सरकारी दूध उत्पादन का आंदोलन अमूल इसी शहर में कायम है और इसके गुजरात के मतलब यहाँ सब कुछ चीज़ें दे रखी हैं इस चीज़ के बारे में, दूध की क्रांति के बारे में। और श्वेत क्रांति के नाम से जाना जाता है इस मॉडल को। अब 1970 में ऑपरेशन फ्लड के नाम से एक राष्ट्रव्यापी तंत्र को जोड़ा गया, सॉरी ग्रामीण विकास कार्यक्रम शुरू हुआ था। ऑपरेशन फ्लड के अंतर्गत सहकारी दूध उत्पादकों को उत्पादन और विपणन के एक राष्ट्रव्यापी तंत्र से जोड़ा गया था। बहरहाल ऑपरेशन फ्लड जो है, ऑपरेशन फ्लड जो है सिर्फ डेयरी कार्यक्रम नहीं था, इस कार्यक्रम के डेयरी काम को विकास के एक माध्यम के रूप में अपनाया गया ताकि जो ग्रामीण के लोग, गाँव के लोग हैं उनको रोजगार मिल सके। गाँव के आसपास डेयरियाँ खोली गई इस ऑपरेशन फ्लड के अकॉर्डिंग थ्रू और वहाँ पर लोगों को रोज़गार दिया गया ताकि लोगों को रोज़गार भी मिले और दूध की समस्या भी ख़त्म हो जाए। और ये अलग अलग इलाकों में इसका ध्रुवीकरण तेज हो गया था, जो हमारी हरित क्रांति के बारे में हम पढ़ रहे थे, बीच में शॉर्ट नॉलेज आ गई थी, वो हमने पढ़ी है। तो इसका कहाँ पर कितना इफेक्ट हुआ ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं और इस पैसेज में यही चीज़ें हमें दिखा रखी है कि कहाँ पर कितना इफेक्ट जो है हरित क्रांति का हुआ। हरित क्रांति के दो प्रभाव हुए, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव हुए। और इसकी बात अगर हम करें तो गरीब किसानों और भूस्वामियों के बीच मुख्य अंतर हो गया था भाई। मतलब सीधी सी बात है, गरीब गरीब होता चला जा रहा था और भूस्वामी है, बीच में सामाजिक अंतर बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। वामपंथी जो संगठन है, इनको एक और मौका मिल गया था कि गरीब किसानों को लामबंद करें, इनको इकट्ठा करें और फिर से क्रांति करें। और दूसरे जो हरित क्रांति है, उसमें कृषि में मंझोले दर्जे के जो किसान हुआ करते थे, यानी मध्यम वर्ग के जो किसान हुआ करते थे, भूस्वामित्व वाले किसानों का इसमें उभार हुआ। इनका मतलब उभार हुआ था, नए किसान ही उभर कर आए थे। अब बाद के बदलाव, इसके बाद के बदलाव क्या हुए? 1960 के दशक के अंत में भारत के आर्थिक विकास की कथा में एक नया मोड़ आता है। पाँचवें अध्याय में आप पढ़ेंगे कि नेहरू जी की, नेहरू की मृत्यु के बाद कांग्रेस प्रणाली संकट से घिरने लगी थी और जो इंदिरा गांधी जन नेता बनकर उस समय उभरी थी। नेहरू की डेथ के बाद इंदिरा गांधी जन नेता बनकर उभर गई थी, अर्थव्यवस्था को नियंत्रण में कर लिया था इन्होंने और उन्नीस सौ सड़सठ के बाद अवधि में निजी क्षेत्र के उद्योगों पर और बाधाएँ लगा दी थी, मतलब जो प्राइवेटाइजेशन था उसके ऊपर कंट्रोल कर दिया था और जो हमारे फोर्टीन बैंक्स थे उनका राष्ट्रीयकरण मतलब उनको सरकारी कर दिया था। सरकार ने जो गरीबों की भलाई के लिए अनेक कार्यक्रम चलाए थे उस समय, जैसे ही इंदिरा गांधी ने अपने अपन खुद कमान संभाली थी। और इनके साथ साथ ही समाजवादी नीतियों की तरफ भी बढ़ाव हो गया था सरकार का। और इन बदलावों को लेकर जो देश की विभिन्न राजनीतिक पार्टियाँ थी उनमें गर्मा गर्म बहसें चलती थी कि ये ऐसे नहीं होना चाहिए था, ऐसे होना चाहिए था। कि स्टार्टिंग थी इंदिरा गांधी की, तो उसमें बहुत सारी बहसें भी इसके ऊपर चली थी। बहरहाल जो सरकारी नियंत्रण वाली अर्थव्यवस्था के पक्ष में बनी सहमति जो थी वो ज़्यादा दिनों तक कायम नहीं चली, नियोजन का काम जारी रहा, लेकिन इसके महत्व में बहुत कमी आ गई थी। अब लोग इस चीज़ को ज़्यादा फॉलो नहीं कर रहे थे। तो 1960 से 1980 के दशक के बीच की अर्थव्यवस्था सालाना तीन तीन से तीन पॉइंट पाँच प्रतिशत की धीमी रफ्तार से ही चल रही थी। सीधी सी बात है कि अब यहाँ पर ये जो नियोजन का कार्य है ये रफ्तार ढीली पड़ गई थी, क्योंकि लोगों का भरोसा टूट चुका था, नीति निर्माताओं के ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं रहा था। अब यहाँ देखिए, ये जो लोग हैं ये बिल्कुल कुपोषण का शिकार हो चुके हैं, इन्हें खाना नहीं मिलता है और यहाँ भाषण दिया जा रहा है कि हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। वही बात है कि आगे कहाँ से बढ़ रहे हैं, इनकी मतलब जो कंकाल है ये बने हुए हैं और भाषण दिया जा रहा है नेताओं के द्वारा, नेताओं के द्वारा कि हम तो आगे बढ़ रहे हैं और जल्दी हम भुखमरी से पार पा लेंगे, मतलब भूखमरी से हम पार पा लेंगे, तब तक ये अपने जीवन से पार पा लेंगे। और ये भाषण दे रहे हैं कि जल्दी भूखमरी ख़त्म हो जाएगी, तब तक आप चने चबाओ। तो सीधी सी बात है, ये भाषण के ऊपर भी लोगों का कोई विश्वास नहीं रहा था। तो इस चैप्टर को आपने पढ़ा होगा कि कैसे सरकार ने योजनाएँ बनाई, कैसे गरीबों के लिए या फिर किस तरीके से योजनाओं को अंडर में रखकर कैसे औद्योगिक विकास किया, कृषि का विकास किया, फिर भी लोगों को आ, मतलब बहुत कम फ़ायदा पहुंचा। तो हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो चुका है डियर स्टूडेंट्स। हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट चैप्टर जो है वो हमारी दूसरी बुक का करें, बट देखते हैं कि आ, कौन सी बुक का चैप्टर हमारा बेटर रहेगा। Good bye.